Start recording. मैं दिखाई दे रहा हूं और मेरी स्क्रीन दिखाई दे रही है?
Yes sir.
ठीक
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है भाई, ठीक है। बहुत ही शानदार टॉपिक आज है और आराम से हम लोग पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। आज कहीं किसी को जाना नहीं है ना, पूजा पाठ हो गया सारे लोगों का,
Yes sir.
Time भी एक घंटा आगे कर दिया। प्रमुख चिन्ह एवं प्रतीक, English वालों को ही बताऊंगा, सिंबल कहते हैं, ठीक है।
Yes sir.
तो जैसे
Sir साठ परसेंट क्वेश्चन जो रहता है सर इलेवन ट्वेल्थ दोनों से रहता है सर।
अभी अब class कीजिए, बाद में ये कर लेंगे, ठीक है भाई।
जी सर जी।
हाँ, तो प्रमुख चिन्ह एवं प्रतीक एक टॉपिक है, एक टॉपिक ये आज करेंगे। उसके बाद दूसरा टॉपिक है प्रमुख list of national animals of countries, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु की सूची कौन कौन से, ये करेंगे। इतना हम लोग करने के बाद तीसरा ही टॉपिक, आज तीन टॉपिक को हम लोग खत्म कर लेंगे। किसका माइक ऑन है भाई?
राकेश मौर्य
भाई माइक ऑफ कर लीजिए। List of parliament names and country, ये हमारा एक नेक्स्ट ये वाला है, ठीक है, इतना है। इसमें बयालीस है, तो आज बहुत ही ज्यादा हम लोग करेंगे, जहां तक हो सके कोशिश करेंगे पूरा खत्म करें। चालीस लोग आ ही गए, सारे लोग ज्वाइन कर ही गए, जो कुछ नहीं किए तो बाद में रिकॉर्डिंग देखेंगे, रिकॉर्डिंग से कोई फायदा नहीं होता है। सबसे पहले पेन मतलब कलम लिखिए। कलम बोलेगा ना कि कलम किस चीज का प्रतीक है। देखो ना class करने आ रहा है, न जाने क्यों आज मेरे को चीर हो रहा हुआ है गुस्सा। फिर आलोक सिंह जी आ रहा है। हेलो भाई आलोक सिंह, आप हैं कौन? class में एडमिशन लिए हैं?
Yes sir. Yes sir, good evening.
Class में एडमिशन लिए हैं?
Yes sir, new admission.
ओ भाई तो फिर बोलिए, हम जब आपसे पूछ रहे हैं ना तो आप बोलिए।
Okay sir. Sir first time sir.
हम्म ठीक है, तो चलिए हम लोग class को शुरू करते हैं। पूरे अंत तक बने रहिएगा, class को देखिएगा। यदि अब आपका नोटिफिकेशन भी आ गया है, ऐसे यदि आइएगा class में आइएगा जाइएगा, नहीं पढ़िएगा, आज पढ़ रहे हैं कल नहीं पढ़ रहे हैं, कोई फायदा ही नहीं है। ग्यारह सौ आपका डूबेगा, साढ़े चार सौ मेरे यहाँ डूबेगा, ग्यारह सौ पंद्रह सौ प्लस पाँच साल में ग्रेजुएशन करते रहिएगा उधर किसी यूनिवर्सिटी से। यदि पढ़ने का मन है, सही तरीके से पढ़ने का मन है तो आराम से पढ़िए, ठीक है। तो बोलेगा ना क्वेश्चन, सबसे पहले बोलेगा कि कलम किस चीज का प्रतीक है, कलम किस चीज का प्रतीक है, तो इसका है संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक। लिखिए संस्कृति और सभ्यता, संस्कृति और सभ्यता का कलम क्या चीज का प्रतीक है? संस्कृति और सभ्यता। लिखिए symbol of, a symbol of culture, culture and truth, बोलेगा कि कलम पेन किस चीज का प्रतीक है, किसका सिंबल है, सिंबल है तो बोलिएगा संस्कृति और सभ्यता का है, symbol of culture and truth. कलम किसका सिंबल है? जहां भी आपको प्रॉब्लम हो, हाँ बोलिए,
सर
pdf सेंड कर दीजिएगा सर।
सर सिविलाइजेशन होगा ना सभ्यता का इंग्लिश।
इंग्लिश और इसका सिविलाइजेशन भी है, पर सिंबल और कल्चर वही हुआ, सिविलाइजेशन का ही कल्चर हुआ, पर यहाँ पे इंग्लिश में थोड़ा इसका नाम चेंज करके दिया गया है पे।
नो सर ट्रूथ का बात कर रहे हैं।
हाँ तो ये यही दिया गया, इंग्लिश में यही दिया गया है, सभ्यता का सिविलाइजेशन होता है पर ट्रुथ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। देख तेरी के एक बार कट करने के बाद दोबारा। कमल का फूल, कमल का फूल लोटस फ्लावर, कमल का फूल लोटस फ्लावर, ठीक है। जैसे यहाँ भी देखिए संस्कृति और सभ्यता का, बोलेगा कि कमल का फूल किसका प्रतीक है, तो इसका भी है संस्कृति और सभ्यता, ठीक है, इसका भी है कल्चर एंड ट्रूथ। सभ्यता को एक तरह से हम लोग ट्रूथ भी बोल सकते हैं साइनोनेम के रूप में, ठीक है। आप लिख लिए दोनों। बोलेगा कि लोटस फ्लावर किसका प्रतीक है, तो कल्चरल एंड ट्रूथ का। अगला आ जाइए, नेक्स्ट लिख लिए ये दोनों। हम pdf आपको देंगे पर pdf में आपके आंसर नहीं रहेगा, आंसर हम जान के नहीं देते हैं कि आप यहाँ पे पढ़े, नहीं पढ़िएगा कोई pdf में आपका आंसर नहीं रहेगा। हम एक ही बार पहले बता, रेड क्रॉस, रेड क्रॉस ऐसे करके एक रेड क्रॉस होता है ना, ऐसे करके ये रेड क्रॉस होता है ना, देखे हैं रेड क्रॉस लिखिए, डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल, लिखिए डॉक्टरी, डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल, रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता, मेडिकल असिस्टेंस एवं हॉस्पिटल एंड हॉस्पिटल, लिखिए medical assistance and hospital, hospital लिख लिए।
Yes sir.
बोलेगा कि रेड क्रॉस किसका प्रतीक है, रेड क्रॉस किसका प्रतीक है, तो आप बोलेंगे डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल। कहीं भी डॉक्टर देखिएगा एम्बुलेंस में भी आपको रेड क्रॉस वहां पे बना हुआ दिखाई देगा, तो आपको समझ जाना है कि वहां पे डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल की बात हो रही है। लाल झंडा, रेड फ्लैग लिख लिए, रेड क्रॉस लिख लिए।
Yes sir.
देखिए जिनका पहला class है उनको होगा कि क्या हो रहा है, हम आपको बताते हैं कि हम आपको यहाँ पे पढ़ाते हैं और आपको लिखवाते हैं। आप घर मेरे जाने के बाद, class छोड़ने के बाद आप लोग मेहनत नहीं करते हैं, मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है। तो आप कॉपी पे लिखिए, एक बार कॉपी को दोहराइएगा, एग्जाम के टाइम में आपको प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि syllabus बहुत बड़ा है।
लाल झंडा लिखिए, लाल झंडा लिखिए, क्रांति, क्रांति या खतरे का सूचक, क्रांति या खतरे का सूचक, रिवॉल्यूशन और रिस्क इंडिकेटर लिखिए। देखो ना क्लास करने आ रहा है ये वही ज्वाइन कर लेते हैं भाई साहब को। ऑनलाइन नॉलेज पॉइंट, ये कौन है, शेयर कर रहा है लिंक क्या, पूछ लेते हैं एक बार। ये ऑनलाइन क्या था, ऑनलाइन नॉलेज पॉइंट, ये कौन है? ये भाई साहब आप क्लास परचेज किए हैं? Online knowledge point
Yes sir, yes sir.
किस नाम से परचेज किए थे भाई?
Indrajeet Kumar.
अच्छा अच्छा अच्छा, तो नाम ऐसे उलट के आते हैं ना। चौवालीस लोग अभी पढ़ रहे हैं, गुड, पढ़िए, ऐसे ही हौसला बनाकर पढ़ते रहिए। एक दिन पढ़ेंगे, दो दिन गायब हो जाएंगे, कोई प्रॉफिट नहीं। उससे अच्छा कि आप पढ़िए ही नहीं, पढ़ना है तो रेगुलर पढ़िए। क्रांति या खतरे का सूचक, रिवोल्यूशन और रिस्क इंडिकेटर, पहला क्लास है क्या भाई आपका इंद्रजीत?
Yes sir, आज ही हमने सुबह में आपका कोर्स परचेज किया है।
अच्छा अच्छा, रिवोल्यूशन लिखिए, इंद्रजीत लिखिए। और जो भी नए लड़के हैं ना, नए स्टूडेंट जो भी हैं, वो ग्रुप के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा तो आपको सेक्शन ए का जो इतना भी अभी क्लास हुआ है ना, सबका रिकॉर्डिंग मिल जाएगा। एक क्लास का रिकॉर्डिंग नहीं मिला जो मैं पीछे बोर्ड पे पढ़ाया था, उसका रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगा तो उसको एक अलग से यूट्यूब पे डाल दूंगा। वो कौन सा था भाई सुशांत? डायरेक्शन था ना?
Direction.
हाँ, तो डायरेक्शन का एक वीडियो नहीं सिर्फ अपलोड हुआ है, वो भी हम कल कर देंगे अपलोड।
Yes sir, direction.
तो आप लोग पहले पिछला वाला सारा का सारा क्लियर कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पे अभी मैं आपको सेक्शन ए का जीके पढ़ा रहा हूँ। जीके में बहुत से टॉपिक्स करा दिया हूँ। आज का जो टॉपिक है उसका नाम है प्रमुख चिन्ह एवं प्रतीक। जैसे बोलेगा कि कलम किसका प्रतीक है, कमल का फूल किसका प्रतीक है, तो ऐसे ही मैं करवा रहा हूँ। ये हमारा क्वेश्चन है, इस साइड इस साइड में उसका आंसर लिख रहा हूँ। आप एक फ्रेश कॉपी लेंगे, एक फ्रेश कॉपी पे पहले सेक्शन ए और सेक्शन बी लिखेंगे। Section B just section A के बाद मैं आपको पढ़ाऊंगा। सेक्शन ए में मैं आप पहले जीके का एक अलग नोट्स बनाएंगे, जो आपके बीपीएससी हो या यूपीएससी हो, सभी जगह आपका काम करेगा। क्रांति या खतरे का सूचक, रिवोल्यूशन और रिस्क, ठीक है। इसका लाल झंडा किसका प्रतीक है? तो वो क्रांति और खतरे का सूचक है। अगला लिखिए काला झंडा, ब्लैक फ्लैग। काला झंडा किसका है? काला झंडा, तो काला झंडा कोई बता सकता है? काला झंडा कहां पे हम प्रतीक किसका है? काला झंडा, हाँ बिल्कुल सही भाई मेरे, विरोध का प्रतीक। जब आप किसी चीज की, सरकार की किसी नीति के खिलाफ या किसी पर्सनल व्यक्ति के खिलाफ कोई विरोध करते हैं, किसी मंत्री के खिलाफ, किसी के खिलाफ, सांसद के खिलाफ विरोध करते हैं, तो वहां पे आप काला झंडा ऐसे ऐसे दिखाते हैं। काला झंडा विरोध का प्रतीक होता है। इसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Symbol of resistance, रेसिस्टेंस पढ़े ना ट्वेल्व क्लास में,
यस सर.
वो भी तो जब करंट फ्लो करती है तो उसको रेसिस्टर क्या करता है, रोकता है, रोकता है उसी को रेसिस्टेंस, वही विरोध का प्रतीक, सिंबल ऑफ रेसिस्टेंस। पीला झंडा यदि आपको कहीं दिखाई दे, पीला झंडा, तो लिखिए, लिखिए हिंदी वाले पहले, संक्रामक, इन्फेक्टेड, संक्रामक रोगग्रस्त रोग, संक्रामक, संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को, लोगों को ले जाने वाली, ले जाने वाली वाहन, वाहन, पीपुल विथ इन्फेक्शियस डिजीज, जैसे corona, people with infectious disease carrying vehicle hit the flag. समझ रहे हैं? जैसे कोरोना क्या था, एक इन्फेक्शन टाइप का था ना, तो उसको ले जाने के लिए जो भी व्हीकल का यूज होगा, जो भी गाड़ी का यूज होगा, उस पे पीला झंडा लगा हुआ रहता है। पीला झंडा लगा हुआ रहता है, समझिए कि उससे इन्फेक्टेड पीपुल जा रहे हैं, यदि आप उनसे टच होते हैं तो आप भी इन्फेक्ट होने का आपका भी चांस होता है। कोरोना में कैसे लोग इन्फेक्ट होते थे एक दूसरे से टच करने के बाद। तो लिखिए, इसका इंग्लिश लिखा दीजिए या लिख लीजिएगा,
सर बोलिए ना एक बार आप।
people with infectious disease carrying vehicle, लिख लिए भाई मेरे, लिख लिए ना। अब आइए उल्टा झंडा, यदि आप उल्टा झंडा, upside down flag, up upside down flag, उल्टा झंडा, ये क्या है, संकट का प्रतीक।
Vehicles.
लिखिए संकट का प्रतीक, संकट का प्रतीक। जिनका फर्स्ट क्लास में उनको समझने में दिक्कत नहीं हो रही है ना कि मैं क्या पढ़ा रहा हूं। यदि आपको कहीं भी भाई समझने में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बोलिए कि सर यहाँ पे नहीं समझ रहे हैं, क्योंकि आप गूगल मीट पे पढ़ने का यही फायदा है ना कि आप समझ सकते हैं चीज़ों को। आप बोलिए कि सर ये चीज़ नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें को याद करनी है, इसमें कोई ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है जो मैं आपको बताऊं, बस आपको सिर्फ क्या है याद करना है। संकट का प्रतीक, symbol of crisis, the symbol of, symbol of crisis, लिख लिए। लिखिए अगला, झुका झंडा, बेंडिंग फ्लैग। कोई बता सकते हैं कि झुका झंडा, झंडा कब झुकाया जाता है?
शर्मिंदा होने के बाद।
शोक का प्रतीक होता है।
राष्ट्रीय शोक का प्रतीक, राष्ट्रीय शोक का प्रतीक, मॉर्निंग कहते हैं शोक को अंग्रेजी में, हम्म
सर।
मॉर्निंग बोलते हैं ना, अब आइए अगला, सफेद झंडा लिख लिए, लिख लिए। आइए सफेद, सफेद झंडा, यदि बोलेगा क्वेश्चन की सफेद झंडा किसका प्रतीक है, सफेद झंडा, ठीक है, सफेद झंडा लिखिए संधि या समर्पण, शेयर नहीं करते हैं ना लिंक, समर्पण का प्रतीक,
Yes sir.
सर पिछले वाला का इंग्लिश बोल दीजिए।
इसका झुका झंडा का bending flag, symbol of national mourning, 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 M O U R N I N G, संधि या समर्पण का प्रतीक, संधि या समर्पण का प्रतीक सफेद झंडा, ट्रीटी और a symbol of dedication, treaty, treaty संधि को कहते हैं ट्रीटी, और ए, और मतलब और, a symbol of dedication, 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 संधि और सम, या संधि या, यहाँ पे या है का नहीं, या संधि या समर्पण का प्रतीक, सफेद झंडा संधि या समर्पण का प्रतीक। या यदि आप संधि करते हैं तब भी आप सफेद झंडा दिखाएंगे। यदि कैसे 1971 में बांग्लादेश के 90,000 सेना जो थे वो भारत के सामने समर्पण किए थे, वही सफेद झंडा का है, संधि और समर्पण का प्रतीक। अब देखिए, अब लाल त्रिकोण, लाल त्रिकोण, रेड ट्रायंगल, रेड ट्रायंगल, लाल त्रिकोण, रेड ट्रायंगल किसका प्रतीक है? लिखिए परिवार नियोजन, परिवार नियोजन, याद कीजिए लाल त्रिकोण परिवार नियोजन का प्रतीक है, प्रतीक, परिवार नियोजन का प्रतीक। हेलो,
Yes sir.
ये सब
Yes sir.
Class चल रही है ना।
English.
Symbol of family planning लिखिए, symbol of, symbol of family planning, symbol of family planning, symbol of family planning, लाल त्रिकोण परिवार नियोजन का प्रतीक। कबूतर पक्षी, कोई बता सकते हैं कबूतर पक्षी?
शांति का प्रतीक।
गुड, शांति का लिखिए, शांति का प्रतीक, कबूतर पक्षी शांति का सिंबल ऑफ क्या होगा? शांति का peace,
Sir peace. Peace.
Symbol of peace. कबूतर पक्षी लिखिए, शांति का प्रतीक, सिंबल ऑफ पीस। गुड, आवाज आ रही है बिल्कुल सही। क्या बोल रहा है भाई मेरे?
सफेद झंडा का क्या बोल रहे हैं?
संधि और समर्पण बोले तो संधि, ट्रीटी और ए सिंबल ऑफ डेडिकेशन, संधि या समर्पण।
अगला लिखिए, ये सब पहली बार पढ़ रहे हैं कि पहले भी कहीं देखे थे? एसएससी का एसएससी का एसएससी का फेवरेट टॉपिक है।
सर पहली बार पढ़ रहा हूँ।
लिखिए लाल प्रकाश, रेड लाइट, लाल प्रकाश, खतरा, खतरा या यातायात, यातायात, यातायात रोकने का प्रतीक, यातायात रोकने का प्रतीक, सिग्निफाई डेंजर और ट्रैफिक स्टॉप, सिग्निफाइज डेंजर और ट्रैफिक स्टॉप, ट्रैफिक स्टॉप, यातायात रोकने का ट्रैफिक स्टॉप, ट्रैफिक स्टॉप, या इसका खतरा का डेंजर, सिग्निफाई डेंजर, डेंजर। लिखिए हरा प्रकाश, लिख लिए, लाल प्रकाश लिख लिए भाई मेरे, खतरा या यातायात रोकने का प्रतीक, सिग्निफाई डेंजर या स्टॉप, ट्रैफिक स्टॉप। हरा लाइट, हरा लाइट, यातायात, यातायात जाने का संकेत, यातायात जाने का संकेत, यातायात जाने का संकेत, traffic signal, traffic signal, traffic signal, traffic signal, traffic signal. हरा,
सर वीडियो रुका हुआ है।
कौन सा वीडियो रुक गया?
No sir, no sir, no sir, ठीक है।
सर मेरा रुका हुआ है, नहीं चल रहा।
अब इसमें मेरी,
हमारा नेट स्लो होगा, हैंग कर रहा होगा फोन।
आपका नेट आपका नेट प्रॉब्लम है।
अब इसमें मेरी गलती थोड़े है, मेरे पास तो सारा क्लियर चल रहा है,
सर सफेद झंडा के बाद से ही रुका हुआ है।
यस सर, पूरा क्लियर है।
क्लियर है ना भाई?
Yes sir.
Yes sir.
हाँ सर। Yes sir.
हाँ सर।
हम्म,
Yes sir, clear है।
तो अब क्या करें बताइए।
सर खत्म हो गया होगा नेट का कोई सब रील्स देख के नेट उड़ा दे।
चलिए बचाइएगा, दिन भर नेट उड़ाइएगा तो कैसे काम चलेगा? class के लिए तो नेट बचाना चाहिए ना कम से कम। इससे बड़ा कोई काम है क्या? चौबीस घंटे पर अभी एक स्टूडेंट के लिए, हम लोगों के लिए, हम हो आप हो, किसी के लिए पढ़ने से ज़्यादा कोई दूसरा सबसे बड़ा काम हो सकता है?
नो Sir.
No sir.
नहीं सर।
हरा प्रकाश ग्रीन, यदि दूसरा कोई काम है तो आप जीवन में वही काम करते रह जाइएगा, फिर सक्सेस नहीं मिलेगा। इतना कंपटीशन है कि एक जीडी का फॉर्म भराने के लिए डेढ़ करोड़ फॉर्म गिरता है, ए, ग्रुप डी बनने के लिए एक, एक डेढ़ करोड़, एक डेढ़ करोड़, समझ सकते हैं।
इस पे हम अकेला।
हजार, हजार पंद्रह सौ में एक लड़के का सिलेक्शन, ग्रुप डी में रोड़ा टाट।
सर मेरा नेट नहीं खत्म है।
अरे हम क्या करें भाई साहब, फिर बताइए, class रुक जाते हैं। चलिए अब आपका नेट आएगा तभी आगे बढ़ेगा।
बैक करके आइए, बैक करके आइए।
बैक कीजिए, वापस खत्म कीजिए, सारा को क्लियर कीजिए, उसके बाद फिर से गूगल मीट पे आइए। आंखों पर बंधी पट्टी और हाथ में तराजू लिए कौन? स्त्री। Eye fixed on a woman to stiff and hand scales. किसका प्रतीक है? देखें कहीं?
न्याय की देवी।
कानून जो
न्याय का प्रतीक। हाँ, न्याय का प्रतीक, न्याय की देवी जिनको बोलते हैं, न्याय का प्रतीक, सिंबल ऑफ क्या?
जस्टिस देवी।
जस्टिस देवी नहीं भाई, सिंबल ऑफ जस्टिस। बां पर काली पट्टी, बां पर काली पट्टी देखे हैं कभी? बां पर काली पट्टी लिखिए शोक। जैसे बिपिन रावत जी मर गए थे तो जो पटना में गांधी मैदान में जो फिजिकल वाले सब करवाते हैं, उनके सारे स्टूडेंट वहां पे काली पट्टी बांध के दौड़ रहे थे। शोक, विरोध और दुख का प्रतीक। आपको दुख है फिर भी वहां पे काली पट्टी बांध के आप, ठीक है। Mourning and sorrow symbol of protest, ठीक है। आ जाइए नेक्स्ट, लिख लिए इतना, इतना लिख लिए ना,
नो सर
यस सर।
लिखिए।
सर इंग्लिश में जो बोले फिर से बोले ना।
किसका? वहां पर काली पट्टी का लिखिए,
Yes sir.
मॉर्निंग एंड सॉरो, दुख का सॉरो होता है ना, sorrow symbol Of protest, ठीक है।
Yes sir.
आगे लिखते जाइए, लिखते जाइए, बहुत दूर अभी चलना है। ये वाला अब खत्म हो गया। यदि इससे सवाल बनेगा ना तो ऐसे सी हो, सीजीएल हो, जीडी हो, दिल्ली पुलिस हो, कोई भी उत्तर प्रदेश पुलिस हो, बिहार पुलिस हो, बिहार दरोगा हो, कोई भी एग्जाम हो, इससे ज्यादा आपका नहीं जाएगा। इस वाले चैप्टर से यदि सवाल उठाता है तो पूरा चीज हम ले लिए। एक दूसरे को काटती दो हड्डियां और ऊपर एक खोपड़ी, ऐसा नहीं रहता था? कैसे रहता था?
डेंजर का
यस सर, कौन पे रहता है खतरे का।
Sir danger का।
सिंबल ऑफ डेंजर।
ऐसे रहता है ना, देखे ना कहीं। तो तो लिखिए इसका क्या है, इसका खतरे का सूचक, खतरे का सूचक।
हाँ सर।
परंतु ज्यादातर जो इसका उपयोग यूज होता है ना भाई, वो बिजली के जगह पे होता है।
ट्रांसफार्मर सर।
हाँ, तो यहाँ पे लिख दीजिएगा कोष्ठ में बिजली के खतरे, बिजली के खतरे का सूचक, मतलब उसको सटिएगा तो आप हड्डी बन जाइएगा। चक्र, चक्र, व्हील, चक्र, चक्र, चक्र का लिखिए प्रगति का सूचक। बोलता है ना ये चक्र हमारा कहता है आगे बढ़ते रहो। किस किसमें तो था ये प्रगति का प्रतीक, प्रगति का peace progress, peace progress, peace progress, peace progress. याद हो गया मेरे ख्याल से तो सब कुछ आपको याद हो गया होगा इतना देर में, आसान आसान ही है। किसका माइक ऑन है? ओलिव की शाखा, ओलिव ब्रांच, ओलिव की शाखा लिखिएगा, शांति का प्रतीक, शांति का प्रतीक, शांति पीस सिंबल, शांति का प्रतीक हो गया। लिख लिए,
Yes sir.
इतना लिख लिए। कलम संस्कृति और सभ्यता, कमल का फूल संस्कृति और सभ्यता, रेड क्रॉस जो है डॉक्टरी सहायता है। मेरे साथ बोलते रहिएगा शुरू से, माइक सारे लोग ऑफ करेंगे और मेरे साथ बोलेंगे, कम से कम दो दो बार बोल लेते हैं। कलम संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक, कलम माइक ऑफ करके बोलेंगे, जैसे मैं पागल की जैसा बोल रहा हूँ ना, आपको भी पागल बनना पड़ेगा, थोड़ा सा बोलिएगा तो याद होगा। कलम संस्कृति और सभ्यता, कलम क्या है? संस्कृति और सभ्यता की प्रतीक है। कमल का फूल भी वही है, संस्कृति और सभ्यता का प्रतीक है। कमल का फूल भी संस्कृति और सभ्यता का। कलम संस्कृति और सभ्यता, बोलिए कलम संस्कृति और सभ्यता, कलम संस्कृति और सभ्यता, कमल संस्कृति और सभ्यता। रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल, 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 रेड क्रॉस डॉक्टरी सहायता एवं अस्पताल। लाल झंडा क्रांति या खतरे का सूचक, लाल झंडा क्रांति रेवोल्यूशन और रिस्क, क्रांति या खतरे का सूचक, लाल झंडा क्रांति या खतरे का सूचक, क्रांति या खतरे का सूचक, लाल झंडा क्रांति या खतरे का सूचक। काला झंडा विरोध का प्रतीक, काला झंडा विरोध का प्रतीक, काला झंडा विरोध का प्रतीक, काला झंडा विरोध का प्रतीक। पीला झंडा इन्फेक्टेड लोगों को, इन्फेक्टेड लोगों को ले जाने वाली वाहन पे जो झंडा लगा रहता है उसे पीला झंडा उससे डिनोट करते हैं। पीला झंडा संक्रामक रोगग्रस्त इन्फेक्टेड लोग, जैसे कोरोना इन्फेक्शन होता है, संक्रामक रोगग्रस्त लोगों को ले जाने वाली वाहन, संक्रामक रोगग्रस्त को ले जाने वाली वाहन पे लगा झंडा पीला झंडा, संक्रामक लोगों को ले जाने वाली वाहन पे लगा झंडा पीला झंडा। उल्टा झंडा संकट का प्रतीक, उल्टा झंडा संकट का प्रतीक, उल्टा झंडा संकट का प्रतीक हम पूछेंगे जस्ट अभी।
उल्टा झंडा संकट का प्रतीक, झुका झंडा राष्ट्रीय शोक का प्रतीक, यदि झंडा झुक गया है तो राष्ट्रीय शोक का प्रतीक। सफेद झंडा संधि या समर्पण, ट्रीटी और सिंबल ऑफ डेडिकेशन, संधि या समर्पण, सफेद झंडा संधि या समर्पण। लाल त्रिकोण परिवार नियोजन, फैमिली प्लानिंग, कबूतर शांति, लाल प्रकाश खतरा या यातायात को रोकने का साधन, हरा प्रकाश यातायात को जाने का संकेत, आंखों पर लाल पट्टी और हाथ में तराजू लिए स्थिति न्याय का प्रतीक, वहां पर काली पट्टी ये शोक दुख का प्रतीक या विरोध का प्रतीक। ये एक दूसरे को काटती हुई दो हड्डियां के ऊपर खोपड़ी खतरे का सूचक, चक्र प्रगति का प्रतीक, ओलिव की शाखा शांति का प्रतीक। याद हो गया सारे लोगों को? हुआ याद?
Yes sir.
पूछे अब
सर लगभग याद ही हो गया है।
मैं पूछ मैं पूछता हूं सनोज, सनोज बताइए लाल त्रिकोण, देख के नहीं बताइए, भगवान देख रहा है, हम तो नहीं देख रहे हैं आपको। सनोज बताइए लाल त्रिकोण, कोई लड़का बताइए, ये नहीं है class में।
परिवार
फैमिली प्लानिंग बताइए, सफेद झंडा,
संधि या
समर्पण का प्रतीक
Treaty or a symbol of dedication.
हम्म बताइए पीला झंडा,
संक्रामक रोगों को ले जाने
संक्रमण रोगों को ले जाने के लिए प्रतीक।
काला झंडा, काला झंडा,
विरोध
विरोध का
हम्म रेड क्रॉस,
डॉक्टरी
डॉक्टरी सहायता
हम्म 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 हो गया। कमल का फूल,
शांति
ये गंगाराम, ये गंगाराम मुखिया जी आप class नहीं करते हैं डेली? कल कहाँ थे?
कल सर कहीं चले गए।
ये बताइए खुशी रानी बताइए, आप बताइए तो चक्र, ये खुशी रानी
क्या बोले सर?
चक्र किसका प्रतीक है? प्रगति।
प्रगति और प्रगति।
ये कांथा कीर्ति बताइए तो, बां पर काली पट्टी, ब्लैक स्ट्रिप किसका प्रतीक है?
का विरोध।
हम्म
न्याय का प्रतीक।
बताइए अब की बार मनीष राज, बताइए तो कबूतर पक्षी, कबूतर पक्षी।
शांति का प्रतीक। शांति का प्रतीक।
मनीष से पूछे थे भाई। चलिए आप लोग आप लोग को और याद कीजिएगा, अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं।
सॉरी।
नहीं याद कीजिएगा मेरा कुछ नहीं जाएगा। पाँच साल में ग्रेजुएशन आप कीजिएगा, छः साल भी हो सकता है। ये क्या खुल गया, इसको नहीं खोलना था अभी, इसको खोलना था। मेरा कुछ जाएगा नहीं जाएगा। चलिए लिखिए, प्रमुख देशों के राष्ट्रीय पशु की सूची, राष्ट्रीय नेशनल एनिमल। भारत का नेशनल एनिमल क्या है?
बाप।
बाउंड्री।
Lion.
बाघ, Royal Bengal tiger, royal Bengal tiger.
Lion.
ठीक है, लिखिए क्यूबा, क्यूबा का लिखिए क्यूबा, क्यूबा का लिखिए क्यूबा मगरमच्छ, क्यूबा मगरमच्छ, क्यूबा मगरमच्छ, क्यूबा का लिखिए क्यूबा मगरमच्छ, क्यूबा मगरमच्छ, क्यूबा का क्यूबा मगरमच्छ। चीन का लिखिए, चीन का कोई बता सकते हैं? चीन का,
ड्रैगन।
हाँ लिखिए चीनी ड्रैगन। दिखाएं क्या ड्रैगन आपको? ड्रैगन देखिएगा
नहीं सर देखिए इसे।
Yes sir.
एक बार, दिमाग में रहेगा जी, दिखा देंगे ना कि ड्रैगन फ्रूट आ गया।
सर मगरमच्छ के जैसा उसके एक छोर पे रहता है।
ये देखिए, देखे होंगे कभी फोटो में ये वाला, देखे हैं ना, यही है ड्रैगन।
Yes.
ठीक है, देख लिए।
ज्यादातर टैटू में दिखता है सर।
हम्म, आ जाइए, आ जाइए। अब अरे रे ये क्या हो रहा है, हटो ना यार तुम। चलिए ड्रैगन लिख लिए ना, लिखिए भारत का, लिखिए भारत का, लिखिए भारत का royal Bengal tiger, royal royal Bengal Tiger, royal Bengal tiger. Bharat का लिखिए रॉयल बंगाल टाइगर। बोलेगा राष्ट्रीय पशु, भारत का राष्ट्रीय पशु रॉयल बंगाल टाइगर। जो सुंदरबन, सुंदरबन इलाके में जो बाघ पाया, सुंदरबन जो है ना, डेल्टा, सुंदरबन डेल्टा, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के द्वारा जो बनाया गया है डेल्टा सुंदरबन, वहीं पे एक बाघ पाई जाती है, बाघ, उसे रॉयल बंगाल टाइगर बोलते हैं। ठीक है। सिंगापुर, सिंगापुर, सिंगापुर का लिखिए शेर।
यस
एक आप नाम सुने होते बब्बर शेर, बब्बर शेर नाम सुने हैं ना,
Yes sir.
पूरा आगे बाल रहेगा। बब्बर शेर गुजरात में पाया जाता है, गिर राष्ट्रीय उद्यान में। कहा? गिर राष्ट्रीय उद्यान, गिर राष्ट्रीय उद्यान में बब्बर शेर पाया जाता है। बब्बर शेर बोलेगा बब्बर शेर कहाँ पाया जाता है, तो ऐसे ही मैं बता दिया, फिर आगे बताऊंगा। रूस का लिखिए भालू, रूस का क्या है? भालू, रूस का भालू। क्यूबा का मगरमच्छ, चीन का ड्रैगन, भारत का टाइगर, सिंगापुर का शेर, रूस का भालू। याद हो गया।
Yes sir.
इसका लिखिए ताइवान का, ताइवान का लिखिए ब्लैक भालू, ब्लैक, ब्लैक भालू, फॉर्मोसन ब्लैक भालू, नाम इसका है फॉर्मोसन, लिख लीजिएगा आगे भी, फॉर्मोसन, फॉर्मोसन ब्लैक भालू, फॉर्मोसन ब्लैक भालू, फॉर्मोसन ब्लैक भालू। स्पेन का लिखिए सांड, सांड, स्पेन में बुल फाइट होती है ना,
Yes sir.
सांड। बिहार का राष्ट्रीय पशु क्या है?
बैल सर।
बैल सर।
नीलगाय है कि बैल है?
बैल है सर बैल।
बैल हो गया,
Bye. Bye.
देखिएगा।
नील गाय सर। अरे भाई बैल है।
स्कॉटलैंड का लिखिए गेंडा और शेर, स्कॉटलैंड गेंडा और शेर, वेस्टर्न कंट्री है, यूरोप की कंट्री है स्कॉटलैंड, वहां लिखिए गेंडा और शेर। रोमानिया, यूक्रेन के पास में ना रोमानिया, रोमानिया, बुल्गारिया, रोमानिया से ही लोग आ रहे थे जब यूक्रेन, भारत के लोग जो फंसे थे मिशन गंगा के तहत, ऑपरेशन गंगा के तहत। ऑपरेशन गंगा क्या था? यूक्रेन में फंसे भारतीयों को बाहर सही सलामत इंडिया वापस लाना। रोमानिया, रोमानिया का लिखिए सुनहरा बाज, सुनहरा बाज, सुनहरा गोल्ड,
स्कॉटलैंड का रहेगा दो।
हाँ गेंडा और शेर दोनों है। स्कॉटलैंड का गेंडा और शेर दोनों है दोनों है। स्कॉटलैंड का गेंडा और शेर। रोमानिया का लिखिए सुनहरा बाज। Norway Norway, Sweden, Finland, Denmark, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Germany, Warsaw सब देख रहे हैं ना, उधर ही है नॉर्वे। नॉर्वे नॉर्वे का लिखिए शेर। नॉर्वे का भी है शेर, सिंगापुर का शेर, स्कॉटलैंड का भी शेर। नीदरलैंड वही है नीदरलैंड, नीदरलैंड भी यूरोप में ही है। नीदरलैंड, नीदरलैंड का क्या है, इसका भी लिखिए शेर। नीदरलैंड का भी क्या है, शेर। ठीक है, लिखिए मलेशिया, मलेशिया लिखिए Malay tiger, Malay tiger, Malay tiger लिखिए मलेशिया, मलेशिया का लिखिए मलाई टाइगर, मलेशिया का लिखिए मलाई टाइगर, मलेशिया का मलाई टाइगर। हो गया ना। हेलो,
Yes sir.
देखो थाली कोई बजा रहा है। लिखिए जापान, जापान नाम सुने होंगे, जापान, जापान है ना इधर एशिया महाद्वीप में, जापान।
Yes.
लिखिए तीतर, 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 तीतर। अगला आ जाइए इंग्लैंड, इंग्लैंड का भी है लिखिए शेर, इंग्लैंड का शेर। बुलडॉग, कुत्ता की एक प्रजाति है बुलडॉग, ठीक है, इंग्लैंड का भी शेर और बुलडॉग। डेनमार्क, यूरोप में पड़ता है डेनमार्क, डेनमार्क का लिखिए शेर, डेनमार्क का क्या है, शेर। ज्यादा आपको याद करना है, कुछ ना समझ में आए तो भगवान का नाम लेके शेर मार दीजिएगा। शेर। अमेरिका, अमेरिका अमेरिकी बाइसन, अमेरिकी बाइसन, बाइसन देखे हैं,
नो सर।
देख लेते हैं,
भी नहीं देखे कितना कैसा होता है?
यही अमेरिकी बाइसन है ना, ये
सर भैंस नहीं लगता है।
ये देखो अमेरिकी बाइसन, और अमेरिकी भी लिख देते हैं।
सर याक है सर जंगली जानवर।
Rhinoceros.
हेल्दी भैंसा।
सर चीता कैसे होता है चीता?
ये देखो, यही अमेरिकी बाइसन है, ये देख रहे हो, अरे बाइसन नाम है इसका।
सर भैंस
आ जाओ, तो अमेरिकी बाइसन। लिखिए बुल्गारिया, लिखिए बुल्गारिया, लिखिए बुल्गारिया, बुल्गारिया, लिखिए शेर, बुल्गारिया का शेर। लिखिए बोलिविया, बोलिविया का लामा, लामा हिरन के जैसा लगता है, लगता है लामा, लामा कैसा लगता है? हिरन, लामा हिरन के जैसा लगता है ना।
सर भेड़ की तरह सर।
हम्म हम्म लामा,
भेड़ का अपडेट हुआ सर।
ये देखो लामा है, ये देखो लामा, ये हुआ लामा। कहाँ का है लामा? बोलिविया का है लामा, बोलिविया का।
सर इससे ऊन ऊन की प्राप्ति कहाँ होती है सर?
आप पूछो का प्राप्ति हुई, हम लोग को क्या लेना देना है, पढ़ना है पढ़ लेते हैं। लिखिए बेल्जियम, बेल्जियम का शेर, शेर दिखाना नहीं पड़ेगा ना।
No sir.
ऑस्ट्रेलिया का लिखिए कंगारू, ऑस्ट्रेलिया का कंगारू, ऑस्ट्रेलिया का कंगारू लिख लिए। अफगानिस्तान का लिखिए भेड़, अफगानिस्तान का लिखिए भेड़, अफगानिस्तान का भेड़। वियतनाम का लिखिए टाइगर, वियतनाम का लिखिए।
सर थोड़ा सा वीडियो पीछे कीजिएगा।
वीडियो पीछे करे, लाइव में पीछे होता है क्या?
सर बोलीविया का क्या है सर?
बोलिविया का लामा, लामा, बोलिविया का लामा, ठीक है।
सर अफगानिस्तान का?
अफगानिस्तान का भेड़, अफगानिस्तान का भेड़। कौन कौन चीजें आपको पढ़ाना पड़ता है, देखते हैं आपको क्या क्या पढ़ना पड़ता है। थाईलैंड, लिखिए थाई हाथी, थाई हाथी, थाई हाथी।
हाँ सर इंग्लिश।
एक मिनट आप लोग याद कीजिए, तीस सेकंड मेरे को दीजिए, सिस्टम को चार्ज कर लेता हूँ। याद कीजिए, मैं पूछूंगा आप लोगों से। हो गया, याद हो गया? हेलो,
Yes sir. Yes sir.
Sri Lanka, Sri Lanka का लिखिए, श्रीलंका का लिखिए क्या, क्या लिखने का मन है? श्रीलंका का
रावण।
शेर, श्रीलंका का शेर लिखिए। दक्षिण कोरिया का लिखिए कोरियाई शेर। कितना आसान आपको याद करने का हो गया। पोलैंड का लिखिए सफेद बाज। पोलैंड का राष्ट्रीय पशु पक्षी या पशु क्या है? सफेद बाज, सफेद बाज। पाकिस्तान का क्या लिखिएगा जानते हैं? पाकिस्तान का क्या लिखिएगा?
उसके लिए गधा ठीक है। कुत्ता।
लिखिए मरखोर। मरखोर जानते हैं? नहीं बोलते हैं किसी को, नहीं बोलते कि एकदम मरखोर है, एकदम
Yes sir.
क्या है क्या?
पिटाने लायक जो काम करता है उसको कहते हैं मरखोर, कि एकदम मरखोरे रहे।
ये कोई एनिमल है क्या?
हाँ दिखा दे, अरे सही, हम झूठ थोड़े बोल रहे हैं। देखिए मरखोर को आपको दिखाते हैं।
लग रहा है खुद ही इन्वेंट किया।
जो जैसा रहता है वैसा ही इन्वेंशन भी करता है।
सर पाकिस्तान में क्या लिखना है?
देखिए ये पाकिस्तानी मरखोर है, ये, ये पाकिस्तानी मरखोर है।
मरखोर मरखोर। इंडिया पे कर रही है।
ये क्या है? पाकिस्तानी मरखोर है। देख लिए ना पाकिस्तानी,
सर इसका कुछ और नाम होगा चेंज करके रख दिया। इसका कुछ और नाम होगा चेंज कर दिया होगा।
देख लिए मरखोर को। अब ये वाला आप नहीं, ये, ये आप नहीं भूलिएगा, कोई भूल सकते पर ये नहीं भूलिएगा।
Yes sir.
अब देखिए न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड का कीवी, न्यूजीलैंड का कीवी, न्यूजीलैंड का कीवी एक पशु भी है, पक्षी भी है ना। उस समय जो हम आपको एक कीवी लिखाए थे वो फल वाला लिखा दिए थे।
Yes sir.
कि, Kiwi एक पक्षी है।
Yes sir, yes sir.
लिखिए म्यांमार, म्यांमार का लिखिए बाघ, म्यांमार का लिखिए बाघ। अब पाकिस्तान का क्या लिखे हैं?
Markhor sir. Markhor.
हाँ गुड।
Markhor.
Markhor.
Myanmar का लिखिए बाघ। लिखिए फिनलैंड का भूरे भालू, फिनलैंड का भूरे भालू, फिनलैंड का भूरे भालू। लिखिए मिस इजिप्ट, मिस्र का ईगल। लिखिए सलादीन के ईगल, सलादीन के ईगल, सलादीन के ईगल। मिस्र का लिखिए सलादीन के eagle.
Sir Finland का क्या बोला है?
भूरे भालू, भूरे भालू, भूरे भालू। साइप्रस, लिखिए साइप्रस, भेड़। साइप्रस का लिखिए भेड़, साइप्रस का लिखिए भेड़। अब ब्राजील का लिखिए जैगुआर। देखें जैगुआर को, जैगुआर जरूर देखे होंगे, बाघ के जैसा काला जो रहता है।
सर जगुआर गाड़ी देखे हैं।
ज... हाँ गाड़ी भी है जैगुआर। लिख लिखिए भूटान, भूटान का लिखिए ताकिन।
मूवी भी है सर।
साइप्रस का
ये बहुत पीछे हैं कौन?
हाँ सर साइप्रस साइप्रस।
हाँ साइप्रस का लिखिए भेड़, साइप्रस का लिखिए भेड़। ब्राजील का जैगुआर, भूटान का ताकिन। हिरन जैसा एक तिब्बती पशु है, हिरन के जैसा एक तिब्बती पशु है। ताकिन क्या है? हिरन के जैसा एक तिब्बती पशु है। बांग्लादेश का लिखिए royal Bengal tiger, Sundarban delta में पाया जाता है रॉयल बंगाल टाइगर, ये भी बांग्लादेश का भी है। अर्जेंटीना के लिखिए प्यूमा, प्यूमा नाम सुने हैं?
Yes sir.
प्यूमा, पूमा नहीं प्यूमा, प्यूमा लिखिए अर्जेंटीना का प्यूमा। प्यूमा को देखे हैं? नहीं देखे हैं तो एक बार दिखा देते हैं। ये देखो प्यूमा, यही है ये,
आधा बिल्ली की तरह लग रही है।
हम्म प्यूमा, ठीक है। ये वा, ये वाला प्यूमा और ये वाला प्यूमा आपको नहीं देखना है, ये वाला प्यूमा देखना है, ठीक है। प्यूमा हो गया।
Yes sir.
पावर पॉइंट में बार बार क्यों खोलता हूँ, आ जाइए, लिख लिए। अब आ जाइए, लिखिए अगला टॉपिक।
Yes sir.
कितने लोग अभी class में हैं, कितने लोग भागे हैं? यही तो मैं देखता हूँ, भागने वाले को मैं देखता हूँ, रहने वाले को तो थोड़े देखता हूँ।
सर
रहने वाले
सर चालीस है।
तैतालीस में तो मैं हूँ। चलो नहीं भाग रहा है आज, आज नहीं भाग रहे हैं ना।
सर कोई खाना
Sir warning दिए थे ना ग्रुप में,
हम्म
शायद हो सकता है उसी का इफेक्ट हो।
चलो ये वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दूँ, यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा फिर ये वीडियो।
या खाना खा कर आए होंगे सर।
नहीं भाई नहीं करूंगा। भारत, भारत, भारत के संसद का नाम क्या है? भारत के संसद का नाम क्या है? संसद भवन। ये भी आपको नहीं पता है।
Bharat के संसद का क्या नाम है? संसद। संसद लिख लिए। आ जाइए, पाकिस्तान के संसद का क्या नाम है? लिखिए नेशनल असेंबली।
पाकिस्तान
नेशनल असेंबली लिखिए, नेशनल असेंबली लिखिए, नेशनल असेंबली। पाकिस्तान के संसद बोलेगा क्वेश्चन कि पाकिस्तान के संसद का क्या नाम है? लिखिए नेशनल असेंबली, नेशनल असेंबली लिख लिए।
Yes sir.
लिखिए अफगानिस्तान, अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के संसद का नाम क्या है? सोरा। अफगानिस्तान के संसद का क्या नाम है? सोरा। भारत के संसद का नाम है संसद। पाकिस्तान के संसद का नाम नेशनल असेंबली, ठीक है। अफगानिस्तान का संसद का नाम सोरा, जहां पे मंत्री लोग बैठते हैं, कोई विधेयक कोई बिल पारित होता है, जहां राष्ट्रपति, यहाँ उच्च सदन निम्न सदन सारे लोग बैठकर किसी मुद्दे पे बहस होता है, उसको कहते हैं संसद, पार्लियामेंट। क्या बोलते हैं? Parliament. List of parliament names in Hindi. आज
Sir जैसे इंडिया में लोकसभा राज्यसभा होता है, वैसे अलग अलग कंट्री में भी लोकसभा राज्यसभा ही होता है।
हाँ, अलग अलग नाम से होता है, वहाँ अलग अलग नाम से होता है। आ जाइए, आ जाइए, इधर हो गया ना। लिखिए, pdf को शेयर नहीं करते हैं ना, कितना मेहनत से pdf
नो सर।
No sir.
हम आपको बना बना कर देते हैं। देख रहे हैं नाम भी मेरा pdf पे रहता है। आप शेयर कीजिएगा तो जो देखेगा वो पकड़ लेगा कि कहाँ का pdf है।
सर आप pdf कब दिए? अभी नहीं मिला है हमें।
pdf नहीं मिलता है भाई।
नहीं अभी आज पहले दिए ना।
नहीं सर, आज का सर इन लोग का फर्स्ट class हुआ।
लिखिए नेपाल का राष्ट्रीय पंचायत, नेपाल का राष्ट्रीय पंचायत, राष्ट्रीय पंचायत, नेपाल के संसद का क्या नाम है? राष्ट्रीय पंचायत। बांग्लादेश के संसद का नाम क्या है? जातीय सभा। देखो भाई, ये हम हिंदी में याद किए थे, जातीय सभा। बांग्लादेश के संसद का क्या नाम है? जातीय सभा। बांग्लादेश का संसद का नाम जातीय सफा, सफा, सभा। जापान के संसद का नाम नाइट, जापान के संसद का नाम नाइट, जापान के संसद का नाम नाइट,
नाइट की डाइट।
नाइट डाइट है, Japan diet, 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 sorry, Japan night, Japan, Tokyo yen. Japan का डाइट होना चाहिए। क्या है भाई इसका? जापान
डाइट है सर, डाइट।
डाइट है, डाइट है।
डाइट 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 है, diet diet diet, sorry diet किसका था फिर? जापान का लिखिए डाइट, जापान का डायट। चीन का लिखिए national people's assembly, national national people's assembly, national people's assembly. चीन का लिखिए national people's assembly, national people's assembly, चीन का नेशनल पीपुल्स असेंबली। दक्षिण कोरिया का, दक्षिण कोरिया का, दक्षिण कोरिया का लिखिए नेशनल असेंबली, दक्षिण कोरिया का नेशनल असेंबली, नेशनल, दक्षिण कोरिया का नेशनल असेंबली, ठीक है। फिलीपींस का लिखिए कांग्रेस, फिलीपींस का लिखिए कांग्रेस, फिलीपींस का लिखिए कांग्रेस, फिलीपींस का लिखिए कांग्रेस। ईरान का लिखिए मजलिस, ईरान का लिखिए संसद का नाम क्या है? मजलिस। ईरान के संसद का नाम क्या है? मजलिस। मालदीव, मालदीव के संसद का नाम क्या है? मालदीव का भी मजलिस है ना, मजलिस। इन दोनों का मजलिस। मालदीव का मजलिस। सऊदी अरब का लिखिए मजलिस उल सरा, अल सरा, मजलिस लिखिए मजलिस अल सरा, मजलिस अल सरा नाम है। सऊदी अरब के संसद का नाम क्या है? मजलिस अल सरा, मजलिस अल सरा। हेलो,
Yes sir.
अरे class में हो ना, कोई दिक्कत नहीं है ना class में?
No.
Yes sir.
चलो, जिनका फर्स्ट class है उनको दिक्कत नहीं हो रहा है ना?
No sir.
Good. Israel लिखिए, इजराइल, इजराइल का नाम है, संसद का नाम नेसेट। इजराइल के संसद का क्या नाम है? नेसेट। इजराइल के संसद का क्या नाम है? नेसेट। लिखिए, देखते हैं इतना तरीके से आपको मैं pdf देता हूं, आंसर वाला pdf दे दूंगा क्या?
Sir इजराइल क्या सर इजराइल का
नेसेट, इजराइल का लिखिए नेसेट, इजराइल का लिखिए नेसेट। लिखिए दक्षिण अफ्रीका पार्लियामेंट, दक्षिण अफ्रीका लिखिए पार्लियामेंट, दक्षिण अफ्रीका पार्लियामेंट। अब लिखते जाइए,
सर हिंदी में सांसद हो जाएगा।
पार्लियामेंट लिखिएगा, हिंदी में भी आपके पार्लियामेंट आएंगे, ठीक है। अब लिखिए यहां से यहां तक, लिखिए नेशनल असेंबली, नेशनल असेंबली, और उसे जैसे मैं लिखा ना उसे आपने, आप लिखिए Sudan national assembly, Kenya national assembly, Kuwait national, France national assembly. Sudan, Kenya, Kuwait और France, Sudan, Kenya, Kuwait, France का नेशनल असेंबली। लिखिए ब्रिटेन, ब्रिटेन का लिखिए पार्लियामेंट, ब्रिटेन का लिखिए पार्लियामेंट, ब्रिटेन का क्या है? पार्लियामेंट। ब्रिटेन का लिख लिए ब्रिटेन तक।
Yes sir. Yes sir.
रूस का लिखिए,
Sir. No sir, sir एक मिनट रुकिए ना प्लीज।
रूस का लिखिए ड्यूमा, रूस का लिखिए ड्यूमा। रुकना है क्या?
नहीं सर।
रूस का लिखिए ड्यूमा, ड्यूमा, ड्यूमा लिख लिए।
सर ब्रिटेन का रिपीट कीजिए ना।
ब्रिटेन का पार्लियामेंट,
सर ब्रिटेन के बाद क्या?
ब्रिटेन के पास रू, रूस, रसिया का ड्यूमा, रूस का ड्यूमा। जर्मनी, जर्मनी का बुंडेस्टैग, बुंडेस्टैग, जर्मनी के संसद का नाम है बुंडेस्टैग, बुंडेस्टैग। जर्मनी के संसद का नाम है बुंडेस्टैग, जर्मनी के संसद का नाम है बुंडेस्टैग। तो मन लगता है पढ़ने में कि पढ़ाई छूट गया तो मने छूट गया,
लगता है मन से
लगता है सर,
पर क्या
काम ही नहीं पता चलता पढ़ते हैं।
लिखिए स्वीडन, स्वीडन का लिखिए एक्स डॉग, एक्स डॉग, स्वीडन का लिखिए x dog,
एक्स डॉग या x dog?
X dog, X dog. लिखिए स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड का लिखिए नेशनल असेंबली, स्विट्जरलैंड का नेशनल असेंबली, स्विट्जरलैंड का लिखिए नेशनल असेंबली, स्विट्जरलैंड का नेशनल असेंबली, स्विट्जरलैंड का नेशनल असेंबली। अरे लिख लिए,
Yes sir.
Yes sir. Yes sir.
लिखिए संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका, अमेरिका के संसद का नाम है कांग्रेस, अमेरिका के संसद का नाम क्या है? कांग्रेस। अमेरिका के संसद का नाम है कांग्रेस। देखिए कनाडा, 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 कनाडा का लिखिए पार्लियामेंट, पार्लिया, कनाडा का पार्लियामेंट, कनाडा का पार्लियामेंट। ऑस्ट्रेलिया का लिखिए संघीय संसद, संघीय संसद, संघीय संसद। ऑस्ट्रेलिया के संसद का नाम क्या है? संघीय संसद। न्यूजीलैंड के संसद का क्या नाम है? संसद। न्यूजीलैंड के संसद का क्या नाम है? संसद। भूटान, हमारा पड़ोसी देश भूटान। तसोगु, क्या नाम है? तसोगु। भूटान के संसद का क्या नाम है? तसोगु, तसोगु। ब्राजील, सॉरी, ब्राजील, ब्राजील का राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ब्राजील का किसका?
सर भूटान क्या क्या बोले फिर से बोलिए।
तो
भूटान का।
तसोगु, आधा तसोगु, तसोगु। भूटान का तसोगु। लिखिए अर्जेंटीना, अर्जेंटीना का लिखिए राष्ट्रीय कांग्रेस, अर्जेंटीना का लिखिए राष्ट्रीय कांग्रेस, अर्जेंटीना का लिखिए राष्ट्रीय कांग्रेस। बोलीविया, बोलीविया का लिखिए राष्ट्रीय कांग्रेस, राष्ट्रीय कांग्रेस। ब्राजील, अर्जेंटीना, बोलीविया, राष्ट्रीय कांग्रेस। ठीक है, लिखिए उत्तरी Korea, supreme people's assembly, supreme, supreme people's assembly, assembly, supreme people's assembly. उत्तरी कोरिया को लिखिए सुप्रीम पीपुल्स असेंबली। दक्षिण कोरिया का लिखिए नेशनल असेंबली, दक्षिण कोरिया का लिखिए नेशनल हेलो,
यस सर।
यस सर। हाँ सर।
उत्तरी एरिया का क्या?
अरे हो ना class में भाई,
उत्तरी उत्तरी एरिया का क्या?
यस सर।
किसका भाई?
उत्तरी एरिया का, उत्तरी एरिया का।
सुप्रीम पीपुल्स असेंबली कोरिया का।
कोरिया
वो क्या बोल रहे थे?
कोरिया है।
अब जय हिंद जय भारत, चार और बचा है। लिखिए ताइवान, लिखिए ताइवान, ताइवान के संसद का नाम है युआन।
सर दक्षिण कोरिया में क्या बोलिए? सर दक्षिण कोरिया का?
नेशनल असेंबली, दक्षिण कोरिया का नेशनल असेंबली। कोई कॉपी भेज दीजिएगा ग्रुप में।
ओके सर।
ताइवान का युआन। पोलैंड, पोलैंड का लिखिए, पोलैंड का लिखिए, पोलैंड का सेजम, पोलैंड का लिखिए सेजम। स्पेन का लिखिए कॉट्रेस, स्पेन का कॉट्रेस, स्पेन का लिखिए कार्ट्रेस। मिस्र का लिखिए पीपुल्स, पोलैंड का सेजम, सेजम।
सर मिश्र को क्या लिखा?
मिस्र का people's assembly, people's assembly.
sir Taiwan का
Spain का कॉर्ट्रेस, ताइवान का युआन, ताइवान का युआन। जय हिंद।
जय भारत।
हो गया आज आपका ये वाला। आप दो चार, दो चार टॉपिक खत्म करेंगे अब।
सर एक क्वेश्चन पूछना था।
हाँ बोलिए।
सर जो हम लोग इलेवन ट्वेल्थ में कहानी पढ़े थे ना स्टोरी, वो भी पूछता है एग्जाम में?
हम्म, स्टोरी नहीं पूछेगा, स्टोरी कहाँ से पूछेगा। अब आपको वो पी, अब आप लोग कुछ लोग रहिए, बाकी लोग जा सकते हैं। हम आपको pdf भेज देते हैं, कुछ सिर्फ बता दीजिएगा कि pdf आ गया है।
सर ये जो है इलेवन ट्वेल्थ दोनों से syllabus रहता है सर, जो एग्जाम पैटर्न जो है।
ज्यादातर ट्वेल्व से रहता है भाई।
पहले वाला लेक्चर का।
पहले वाला लेक्चर ग्रुप डिस्क्रिप्शन में है, पहले वाला लेक्चर
सर जैसे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और हिंदी इंग्लिश रहता है सर।
फिजिक्स इंग्लिश हिंदी नहीं रहता भाई,
जी।
सर
सर जनरल इंग्लिश में तो इंग्लिश रहेगा ना?
आप ट्वेल्थ का syllabus कराइएगा आप।
जनरल इंग्लिश में इंग्लिश रहेगा, ग्रामर वगैरह से,
सर हिंदी नहीं रहता है
हिंदी नहीं रहेगा।
सेक्शन बी में?
ना ना हिंदी नहीं रहेगा,
सर व्याकरण से भी क्वेश्चन आता है।
सर आप ट्वेल्थ का syllabus कराइएगा।
सर जनरल इंग्लिश से कितने मार्क्स का क्वेश्चन रहता है?
व्याकरण से नहीं रहेगा। हम्म,
इंग्लिश व्याकरण इजी तो है।
रुकिए pdf भेज देते हैं पहले।
इंग्लिश व्याकरण इंग्लिश ग्रामर होता है।
हाँ,
ओ सॉरी, इंग्लिश हिंदी व्याकरण।
कौन सा टॉपिक अभी हुआ है?
हिस्ट्री।
मिस्टर पार्लियामेंट
सर प्रमुख चिन्ह तथा प्रतीक फर्स्ट हुआ।
आज जो पढ़ाई हुआ उसका सर pdf आ जाएगा।
अरे यार आ रहा है भाई वेट। एक आया। राष्ट्रीय प्रतीक आ गया।
और कोई?
सर।
पिछला pdf नहीं दिए थे क्या?
नो सर।
कौन सा pdf हुआ था पिछला?
pdf मिल गया सर।
मिल गया सर, आंसर भी चला गया।
मिल गया मिल गया रीजनिंग था ना।
हम्म, चला गया सर।
उसके पिछला वाला जीके वाला
नो सर आ गया। आंसर भी आ गया।
आ गया ना? हो गया, आंसर भी है pdf में।
Yes sir.
हाँ सर पीछे वाला आ गया था। जी सर।
ठीक है, तो फिर से एक बार ग्रुप में वो सुशांत भाई सेंड कर दीजिएगा, ठीक है, सारा pdf.
जी सर।
ठीक है भाई, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।